हालो गैज मैं खुशिर आपका स्वागत करती है दर नियूस्टॉक चैनल में एक यूवक नहीं ऐसी हरकत की है इंटर सिटी ट्रेन के साथ की आउटर पे वो एक घंटे तक खड़ी रही तो चलिए जानती है ये पूरा मामला क्या है और वहां के पाइलिट का क्या कहना है और हम आज की नियूस में आपको बताने जा रहे हैं पर उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिजी बल आइकन को दबा दीजी जान कर ये अच्छी लगी तो कमेंट बक्स में कमेंट जरूर कीजी और साथ के साथ एक लाइक ठोकते भी जरूर जाए तो सिटीज ट्रेन राइबरेली से साड़े च्छे बजे सुभा निकली और गंगर जन एक ऐसा रेल्वे स्टेशन है जहां पर वो अचानक से रुक गई और जब वो अचानक से ट्रेन रुक गई तब बहुत सारे लोग घबरा गए और वहां पर जब आगे दो पाइलेट तब उन्होंने देखा कि जो पीछे बैठा हुआ जो एक पाइलेट है वो काफी जादा घबराया हुआ है और वहां पर एक और लड़का है जो की छेड़ चार कर रहा है इंजन के साथ जिसके कारण इंटर सीटी ट्रेन वहां पर रुक गई और जो दूसरा पाइलेट था जो पीछे बैठा था तब उसने बोला कि काफी जादा मेरे साल लड़ाई जगडा किया और उसके बाद वो इंजन के साथ जाके कुछ ना कुछ कर रहा था और उसके बाद उस जो लड़का है उस लड़के को वहां पर एक रूम पर बंद कर दिया गया और बंद करने के बा पर जब पुलिस वाले आया, RPSI जो रेलवे स्टेशन पर होती है, वहाँ पर आके उन्होंने उस लड़के को बहाद निकाला और आभी तक इसके उपर कोई लिखत पड़त नहीं हुई है और उनका कहना ये है कि जो ये लड़का है, वो मानसिक हालस से ठीक नहीं है और इसके कारण ये सब चीजें नहीं हो सकती, इसके उपर कोई कारवाई नहीं हो सकती, पर इसी के साथ पाइलेट के उपर काफी जदा बाते हो रही है, कि अगर वहाँ पर पाइलेट था, तो ये लड़का कैसे चुपके अंदर बैठ सकता है, और वो चलती ट्रेन को कैसे रोक सकता से उपर कारवाई हो रही है, बहुत सारी बाते हो बाते हैं, जो कि पाइलेट के उपर अभी रखी गई है, अगर आपको इस ख़बर के बारे में जानके अद्टी तो कमेंड बॉक्स में कमेंड जरूर कीजिए और सात के साथ एक लाइक ठोकते हो ज़रूर हो जएति के पहले तिव इजाज़त बबाई ठेक क्यार नमस्कार